मटर पुलाव तो विंटर्स में सभी को पसंद होती है क्योंकि ये झटपट से बन जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आज हम बनाएँगे ये मटर पुलाव एकदम रेस्टोरेंट style में। तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं इसे। तो सबसे पहले गैस पे रख दिया है मैंने cooker और cooker में मैं ऐड करूँगी यहाँ पर टू टेबल स्पून के करीब देसी घी। आप जब भी pulao या Biryani बनाएं, आप उसमें एक से दो टेबल स्पून के करीब आप देसी घी ज़रूर ऐड करें, बहुत ही अच्छा स्मेल और फ्लेवर आएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ 10 से 12 काजू को फ्राई कर लूँगी इसमें। ये देखिए, हल्का सा हमें इन्हें कलर नहीं देना, फ्राई सा कर लेना है। और उसके बाद हम ऐड कर देंगे इसमें रिफाइंड ऑयल। आप जितनी क्वांटिटी में राइस ले रहे हैं आप उस हिसाब से और ऑयल एडजस्ट कर सकते हैं। तो जब तक हमारा ऑयल गर्म हो रहा है तो हमने लिए हैं ये खड़े मसाले, जीरा, तेज़पात, एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन चार लौंग, तीन चार काली मिर्च और दो तीन ग्रीन इलायची। आप चाहें तो बड़े वाली इलायची भी तोड़कर डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं था तो मैंने ग्रीन वाला डाल दिया है। तो मैंने सारे मसाले डाल देंगे। उसके बाद इनमें से एक अच्छी सी खुशबू आ जाए, लगभग थर्टी सेकेंड के करीब इनको फ्राई कर लेना है। जब तक ये फ्राई हो रहे हैं, मैंने लिया है ये कुछ चीज़ें, टमाटर, ग्रीन चिली और अनियन, जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड कर देंगे ये अनियन। ये देखिए, इस तरीके सबसे पहले आप जब भी Biryani या पुलाव बनाएं, आप खड़े मसाले डालने के बाद उसमें अनियन ऐड करें और उसे हल्का सा आप पिंकिश कलर तक पका लें। अगर आप इस तरीके से अनियन को फ्राई करते हैं और उसे हल्का सा कलर आने तक पका लेते हैं तो आप में की Biryani और पुलाव बहुत ही अमेजिंग बनती है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये देखिए, हल्के हल्के से ये हो गए हैं हमारे अनियन। तो इन्हें आपको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, हल्का सा कलर आ जाए, बिल्कुल लाइट सा, बस उतना ही पका लेना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी यहाँ पर जिंजर और गार्लिक का पेस्ट, यानी कि अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून मैंने डाल दिया, इसे भी जस्ट थर्टी सेकेंड तक, ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और अच्छा सा फ्लेवर रिलीज़ हो जाए, उतना हम कर देंगे। उसके बाद मैंने ऐड किया है यहाँ पर ये अनियन का पेस्ट, इसे अच्छे से mix कर देंगे। जो लोग अनियन नहीं खाते हैं या लहसुन नहीं खाते हैं वो ये वाला स्टेप स्किप कर सकते हैं। तो थोड़ा सा मैंने जार में वाटर रिंस करके भी इसमें डाल दिया है। तो इसे हम just forty to forty five second के लिए पका देंगे।
तो ये देखिए अच्छे से पक रहा है ये। उसके बाद हम ऐड कर देंगे इसमें ये टमाटर और ग्रीन चिली। ये मैंने दो तीन ग्रीन चिली लिया है, ज़्यादा तीखा नहीं है, पर थोड़ा सा हल्का सा तीखा सा रहे तो अच्छा लगता है मटर पुलाव में। तो ये मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसे अच्छे से हम यहाँ पर पका लेंगे एक मिनट के करीब, ताकि जो अदरक, लहसुन और हमने प्याज का पेस्ट डाला है अच्छे से पक जाए और एक अच्छा सा अरोमा रिलीज़ कर दे सभी मसाले। तो ये देखिए अच्छे से पक गया है, कलर देखिए कितना अच्छा आ गया है और ऑयल भी एकदम सरफेस पे आ गया है। उसके बाद मैंने ऐड किया है इसमें वन टेबल स्पून धनिया पाउडर और सॉल्ट एज़ पर टेस्ट आप डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर दें और जस्ट थर्टी टू फोर्टी सेकेंड और पकने को छोड़ देंगे। तो ये देखिए इसके बाद मैंने ऐड किया है यहाँ पर ये ग्रीन Peas मटर और उसी के साथ ऐड कर दूँगी डाइस में कटा हुआ ये गाजर कैरेट। तो दोनों चीज़ें मैंने डाल दी है तो इसे अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसे यहाँ पकने के लिए छोड़ देंगे एक से डेढ़ मिनट तक, ताकि सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएं और आपस में मिक्स हो जाएं। तो एक डेढ़ मिनट बाद यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर दूँगी वन फोर टेबल स्पून के करीब गरम मसाला। आप ज़्यादा ना डालें, देख कर डालें, वन फोर टेबल स्पून काफ़ी रहता है। अगर आप ज़्यादा डालते हैं तो फ्लेवर ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, तो गरम मसाला आप हमें से थोड़ा सा ही यूज़ करें। उसके बाद मैंने डाला है यहाँ पर हींग पाउडर, आसफिटोडा डालकर अच्छे से मिला दें। आप जब भी Biryani या पुलाव बनाएं ज़रूर डालें। और यहाँ इसे थर्टी सेकेंड मैंने पका दिया है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे राइस और डालकर अच्छे से सारी चीज़ों को एक बार हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही अच्छा कलर लग रहा है, एकदम कलरफुल हमारी ये मटर पुलाव बनने वाली है। तो मैंने मिक्स कर दिया है। अभी हम इसमें ऐड कर वाटर। वाटर मैंने यहाँ पर अगर दो कटोरी मैंने चावल लिए हैं राइस, तो उसी के हिसाब से मैंने डेढ़ कटोरी पानी डाल दिया है। और उसके बाद ऐड किया है इसमें वन फोर टेबल स्पून के करीब ये ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च का पाउडर। आप ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है आपकी मटर पुलाव में। तो अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे यहाँ पर। मिक्स करने के बाद मैंने ऐड किया है यहाँ पर थोड़ा सा लेमन जूस, नींबू का रस। तो ये देखिए इससे हमारे चावल खिले खिले बनेंगे और बहुत अच्छा एक फ्लेवर लगेगा हमें खाने में। तो आप जब भी बनाएं थोड़ा सा लेमन जूस ज़रूर डालें। तो इसे यहाँ पर हम एक बॉयल आने तक पकने को छोड़ देंगे विदाउट cooker को बंद किए हुए। तो ये देखिए एक मिनट हो गया है, अच्छे से बॉयल हो रहा है वाटर।
तो इसके बाद हम यहाँ पर cooker का ढक्कन लगाएँगे। जब भी आप ये मटर पुलाव cooker में बनाएँ तो इसी तरीके से स्टेप टू स्टेप बनाएँगे तो आपकी मटर पुलाव बहुत ही यम्मी बनेगी, आपको खाकर मज़ा आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने cooker का ढक्कन लगा दिया है और एक विसल आने तक हम इसे छोड़ देंगे फुल फ्लेम पर पकने के लिए। वैसे विसल्स लगाना आपके राइस पर भी निर्भर करता है कि आपके राइस कैसे हैं, तो वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो विसल्स लग गए हैं, अब इसे हम बंद करके ही छोड़ देंगे जब तक कि ये खुद से पूरा pressure रिलीज़ ना कर दे। तो ये देखिए अभी मैं इसको खोल कर दिखा रही हूँ कैसी बनी है हमारी pulao. वाह, लुकिंग सो नाइस। तो बहुत ही अच्छी बनी है, देखने में इतनी अच्छी लग रही है तो कितनी यम्मी होगी। तो आप इसे ऐसे अच्छे से आपस में mix कर दे सारी चीज़ों को बहुत इजी हैंड से, ताकि सारे चावल अच्छे से खिले खिले बन जाएं। तो अब कर लेते हैं इसे जल्दी से सर्व। तो ये देखिए मैंने यहाँ प्लेट भी लगा दिया है। उसके बाद हम इसे करने वाले हैं सर्व। बहुत ही यम्मी लगती है खाने में, आप एक बार इस तरीके से ट्राई करें। रेस्टोरेंट वगैरह में आपको जो मटर पुलाव मिलती है सेम इसी तरीके से बनाते हैं, जिसे हम इतना कॉस्टली बाहर खा के आते हैं, अब आप उसे घर पे ही बना सकते हैं। बहुत ही इजी तरीका है और इसे बनाने में टाइम भी ज़्यादा नहीं लगता। तो विंटर्स में मटर आते हैं तो ऐसे में मटर पुलाव बनाना तो बनता है। तो आप इस Recipe को इस तरीके से एक बार ट्राई करके देखें, आपको बहुत अच्छा लगेगा खाने में। तो लीजिए बन के तैयार है हमारा ये यम्मी और टेस्टी Restaurants style matar pulao, वो भी घर पर। साथ ही में हम इसके साथ सर्व करेंगे बूंदी का रायता। इसका लिंक मैं आई बटन में डाल दूंगी, आप वहां से देखकर बना सकते हैं। तो आप कब बना रहे हैं ये मटर पुलाव मुझे ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगे तो please like share and subscribe ज़रूर करें। Bye bye everyone.